हेलो दोस्तों वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल सुरज पटेल एजिकेसन में आप सभी दोस्तों का तहे दिल से स्वागत है दोस्तों मुंबई यूनिवर्सिती ने एक्जामिनेशन को लेके इंपोर्टेन अपडेट दिया हुआ है यह दोस्तों कुछ इस्टुरेंट डिटेल में हम जानेंगे तो वीडियो को एंड तक देखना और अगर दोस्तों आप इस चैनल पर नए हो तो प्लेस याद चैनल को सब्सक्राइब चलूर करना चलिए दस्तों हम देखते हैं मुंबई यूनिवर्सिती का जो नोटीस है एक्जामिनेशन ऑफ जैन्वरी एं का में वजह से उन्होंने पॉस्पॉन किया है रिवाइस देट कमेंस्मेंट ऑफ एक्जामिनेशन आर गीवें बिलो हुनोंने फिरसे उसका रिवाइस कमेंस्मेंट डेट रिलीज गिया हुआthinking का क्या है मनें-चैनल देखते हैं सेमिस्सर वन का एक्जाम जो रिपीटर इस्टुएंट है इनका भी 25 से है सेम वन एमें रिपीटर इस्टुएंट जनवरी डिसंबर सेशन के इनका भी एक्जाम 25 से है एमकॉम सेम वन के इस्टुएंट का भी एक्जाम 25 से है और यह सभी इस्टुएंट रिपीटर इस्टुएंट है चाहिए वह एक्जाम 25 से होने वाला है अब बात करते है सेम 2 एफफाइब इस्टुएंट का 27 जनवरी 2022 से एक्जाम होने वाला है फ्रेसर स्टुएंट सेम 2 एफफाइब के इस्टुएंट जो फ्रेसर है SEM 1 जो repeater था वो उपर था, इधर अपना fresher student के है 27 से है, then MA fresher student का भी exam 27 से है, MCOM SEM 2 इनका भी exam 27 से है, मतलब कि SEM 1 जितने भी है, उनका 25 से है, और SEM 2 इनका सभी का exam 27 से है, repeater जितने भी student है, इनका 25 से है, और जितने भी fresher student है, इनका 27 से है, एक मैंने हलका ये summary में आप लोगों को बता दिया, ठीके दोस्तों, नीचे उनोंने examination के बारे में कहा है, अभी आप लोगों का सवाल होगा, सर, mock test कब होगा, तो दोस्तों, आप लोगों का mock test जो होगा, वो आपके exam के 3 दिन पहले होगा, फिर आपका आएगा कि सर, hold ticket कब आएगा, दोस्तों, hold ticket आपके portal पे दे दिया तो आप सभी दोस्तों को exam के लिए best of luck, अच्छे से exam देना, कोई भी help चीए तो आप मुझे contact कर सकते हो, MCQS के related में आपकी help कर सकता हो, फिर से मिलता हो next video में दोस्तों, जब तक के लिए bye bye दोस्तों, जय हिंग, जय भारत दोस्तों